Hello dear students, welcome to the YouTube channel School of Banking and SSC. Calendar one जो अपलोड हो गया है और आज calendar मैं टू अपलोड करने जा रहा हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अक्सर इसमें से एग्जाम्स में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। सो calendar वन बहुत ही अच्छा था, बहुत सारे स्टूडेंट का फीडबैक मुझे बहुत अच्छा मिला है कि अच्छा calendar टू मैं आज अपलोड करने जा रहा हूँ, आज पढ़ाने जा रहा हूँ। सो calendar वन और calendar टू में एक ही एक सामान्यता है कि लीप ईयर के बारे में, जो calendar वन में मैंने बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस किया है, ठीक है। अगर किसी को लीप ईयर के बारे में समझ में नहीं आया तो काइंडली calendar वन देखिए, उसमें बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है। सो calendar टू में मैं लीप ईयर के बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा, मैं डायरेक्टली लीप ईयर को कैलकुलेट करने वाला हूँ, ठीक है। सो देखते हैं calendar टू। calendar टू थोड़ा सा फ़र्क होगा calendar वन से, लेकिन क्वेश्चन इसमें से ही बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं calendar टू, जिसमें सबसे पहले आपको ये जानना है कि इसका कोड क्या है। कुछ कोड आपको याद रहे याद रहना होगा, जो कोड मैं बहुत ही अच्छे तरह से आपको एक्सप्लेन करूंगा, उसको याद रखने का मैं तरीका भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलो देखो, आ, सबसे पहले संडे से शुरू होता है। कोई भी जैसे सप्ताह का जो दिन होता है, सबसे पहले फर्स्ट डे होता है तो संडे होता है, ठीक है। Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday होता है। अब देखो संडे का कोड है वन टू थ्री फोर five six, है ना, और सैटरडे का है ज़ीरो, ठीक है। तो इसको अच्छी तरह से आपको समझना है, ठीक है। और ज़रा देखो, ये याद रखना बहुत ही आसान है आपके लिए। अब देखो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ये जो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर मैंने जानबूझ करके नीचे लिखा है क्योंकि ये तीन एक पेयर फॉर्म करता है, ठीक है। देखो अभी इसको याद रखने का तरीका, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये ना ट्वेल्व का स्क्वायर है वन फोर्टी फोर, ठीक है। अब अप्रैल, मई, जून, अब अप्रैल को जीरो डाल करके ये फाइव का स्क्वायर है। आप ये भी बोल सकते हैं जीरो टू फाइव, ये फाइव का स्क्वायर है। उसके बाद सिक्स का स्क्वायर है जीरो थर्टी सिक्स, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी याद कर सकते हैं जीरो ट्वेंटी फाइव, क्योंकि आपने फाइव का स्क्वायर कर लिया तो इसमें देखो ये क्योंकि ये तीन का एक पेयर फॉर्म करेगा तो ये जब तीन जब इस तरफ जाएगा तो ये जीरो कॉन्टिन्यूएशन होगा इसमें, और इसमें एक बढ़ा दीजिए, इसमें एक बढ़ा दीजिए, ये टू का थ्री हो गया, फाइव का सिक्स हो गया, ठीक है। चलो देखो इसमें <clears throat> अब जरा देखो इसमें ये अक्टूबर है, नवंबर है और दिसंबर है, ठीक है। अब जरा देखो इसमें क्या करना है आपको, आ, इसमें से वन बढ़ा दो, है ना, जीरो में वन बढ़ा दिया तो ये वन हो गया, ये थ्री में आप वन बढ़ा दो तो ये फोर हो गया, ये सिक्स हो गया। वैसे भी इतना ज़्यादा मतलब याद रखने की क्या जरूरत है, इसको आराम से याद रहेगा आपको। वन फोर्टी सिक्स है लास्ट जो थ्री मंथ्स है उसका वन फोर्टी सिक्स है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर वन फोर्टी सिक्स है, जीरो थर्टी सिक्स आराम से याद रहेगा, one forty four, zero twenty five, zero thirty six and one forty six, ठीक है। मैं फिर, फिर आपको बताऊँ, ये ट्वेल्व का स्क्वायर है, ये फाइव का स्क्वायर है और ये सिक्स का स्क्वायर है, ठीक है। उसके बाद वन फोर्टी सिक्स, जब इसमें वन बढ़ा दो, ठीक है, और इसमें थ्री का फोर कर दो, सिक्स का आप सिक्स ही रहेगा, ठीक है। चलो देखते हैं अभी हम लोग सेंचुरी का कोड याद रखने वाले हैं। देखो इसको कैसे करके याद रखेंगे सेंचुरी का।
ये 1500 से 1599 तक जीरो होता है, 1600 से लेकर के 1699 तक 6 होता है, 1700 से लेकर 1799 तक 4 होता है, उसके बाद 1800 से 1899 तक 2 होता है। अब जरा देखो ये ग्रुप फॉर्म किया है 642 अगेन, या 0642 अगेन, ये 0642 आपको आराम से याद रहेगा। देखो 0642, 0642, 1500 से शुरू किया है, 2200 मतलब 2200 में ये खत्म हुआ है, टू, फिर 2299 से ये खत्म हुआ है। बहुत ही आसान है और मैक्सिमम जो क्वेश्चन है आपको यहाँ से आने वाले हैं, ये तीन क्वेश्चन से आने वाले हैं मैक्सिमम, ठीक है। 206 ये 1800 से आता है, 1900 से आता है और 2000 से क्वेश्चन आता है। मैक्सिमम क्वेश्चन इस तीन जो सेंचुरी है इसमें से पूछता है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम लोग इसको देखते हैं कि इसको किस तरह से सॉल्व, सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो 15 अगस्त 1947 को सॉल्व करते हैं। देखो सर, इसको सॉल्व करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले जो मैं स्टेप ले रहा हूँ उस वैसा ही स्टेप आपको लेकर के आगे बढ़ना है, बिल्कुल भी इधर उधर की कोई बात नहीं सोचना है आपको। बहुत ही आसान है, सिंपल सा स्टेप है, ले लो और इसका काम तमाम कर दो। देखो इसका है 15, तो हम लोग ये 15 ही लिखेंगे, ठीक है। 15, देखो 15 का मैंने 15 लिखा। अगस्त, अगस्त आपको देखो अगस्त इधर में ये मंथ का कोड है तो अगस्त का 3 है तो हमने 03 लिखा। टफ तो नहीं लग रहा है। देखो 15 03 1947, ठीक है। देखो 1947 है तो ये सेंचुरी का हटा तो बचता क्या 47 है ना, तो हम लोग इसमें लिखेंगे 47। जस्ट देखो 1947 को हम लोग 47 लिखेंगे, 1950 को हम लोग 50 लिखेंगे, 1936 को हम लोग 36 लिखेंगे। ये 19 को हटा दो, मतलब कोई भी जैसे सेंचुरी देखो ये 1500, सिर्फ इसको इसको हटा देना है और बाकी जितना भी ईयर है हम लोग उसको लिख लेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो 2021 को हम लोग 21 लिखेंगे, 2020 को हम लोग 20 लिखेंगे, है ना। 1836 को हम लोग 36 लिखेंगे, 1888 को हम लोग 88 लिखेंगे। जो 1800 है या 1900 है, जो भी सेंचुरी है उसको हम लोग हटा देंगे। अभी बहुत सारे एग्जाम्पल करने वाला हूँ, आपको समझ में आ जाएगा इसको, ठीक है। जरा देखो मैंने 15 को 15 लिखा, अगस्त को अगस्त लिखा और 1947 को मैंने 47 लिखा। अब सबसे दूसरी बात, ये 47 में ना कितना लीप ईयर है इसको आपको फाइंड आउट करना है। देखो 47 में मैं लीप ईयर निकाल रहा हूं कि कितना लीप ईयर है। एक ही तरीका इसको निकालने का, 47 डिवाइडेड बाय आप 4 कर दो, ठीक है। देखो ये 1 होगा और ये 4 चला जाएगा, ठीक है, और ये 7 होगा तो अगेन ये 1 से आ जाएगा, ये होगा 4 और ये हो गया 3, तो 11 देखो 4 11 जब 44 इस तरह से आता है तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो 11 है ना इसको हम लोग ले लेंगे, ठीक है। तो आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। 15 0 3 47 एंड 11, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम लोग इसमें ये देखेंगे कि इसमें ये जो लास्ट जो पार्ट है ना, इसमें हम लोग सेंचुरी का देखते हैं। सेंचुरी का कोड कितना है, देखो 1900 का कोड है 0, 1900 से लेकर के 1999 तक कोड है 0, तो हम लोग इधर में 0 ही लगाएंगे, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं आपको, समझ में आएगा धीरे धीरे। देखो अभी हम लोग को क्या करना है, अभी हम लोग को क्या करना है, देखो ये जीरो है, देखो अब ये जीरो नहीं होता अगर 2000 से होता, अब सपोज 2000 है, इधर में 6 होता, ये जीरो की जगह हम 6 लगाते हैं, 1800 है तो ये जीरो के जगह हम लोग 2 लगाते हैं, ठीक है। देखो अभी ये 15 है, सपोज अभी हम लोग को क्या करना है, ये 15 है, 0 3 है, उसका ये हो गया 47 है ना, उसका 11 और फिर 0, 0 को तो हम लोग को प्लस नहीं करना है, ठीक है। इसको हम लोगों ने एक प्लस करना है, ठीक है। चलो प्लस कर देते हैं, इसका अगर प्लस करते हैं तो हम लोग क्या आएगा, 76 आएगा, ठीक है। इसको प्लस करने से हम लोग को 76 आएगा। ये 76 को हम लोग को 7 से डिवाइड कर देना है, ठीक है। देखो सेवन टेन जो दैट इज 70, उसका बैलेंस आएगा 6, ठीक है। अभी हम लोग को देखना कि ये जो बैलेंस है यही हमारा काम का चीज़ है। ये जो 10 से गया ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब हम लोग 4 से जब डिवाइड करते हैं तो ऊपर वाला हम लोग देखते हैं, ठीक है। अभी हम लोग को क्या करना है, 7 से जब भाग देते हैं तो हम लोग सबसे रिमाइंडर वाला को देखना है। तो ये 6 है ना, तो 6 देखना है कि 6 किसका कोड है। देखो ये फ्राइडे का 6 है ना, तो इसका मतलब 15 अगस्त 1947 को फ्राइडे था, ठीक है। सो समझ में आया ना आपको, जस्ट बहुत ही सिंपल सा है। आपको एक short trick दूंगा, ठीक है। ये सब कैलकुलेशन करने की कोई जरूरत नहीं थी, ठीक है। आप जरा देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं। अगर आप short tricks में करना चाहते तो देखो ये 47 को डिवाइड करना होगा, क्योंकि 47 में कितना लीप ईयर ये आपको फाइंड आउट करना होगा। देखो ध्यान से, अभी ये 15 है ना, तो क्योंकि सबको प्लस करके, क्योंकि सबको ऐड करके फाइनली मुझे 7 से डिवाइड करना है, तो क्यों ना हम इंडिविजुअली 7 से डिवाइड करता चले करते चले, ठीक है। देखो ध्यान से, अब ये 15 है, 15 को अगर 7 से डिवाइड करें, 7 2 या 14, बचा कितना, 1 है ना। उसका ये जो 3 है, क्योंकि 7 से अगर कुछ भी कम होता है, कुछ भी नंबर अगर कम होता है, तो हम लोग वो नंबर एज इट इज लिख लेंगे। यहाँ में होगा 3। अब इधर में 47, अब 47 है, ठीक है। 7 6 जब 42 आता है तो बचा कितना है, 5 है, ठीक है। अब इधर में 11, 7 1 जा, देखो 7 1 जा 7, बचेगा कितना, 4, तो हम लोगों ने यहाँ में 4 लिख दिया, ठीक है। तो देखो अभी इसको क्या किया, देखो अब ये 1 आया, 3 आया, 5 आया, इधर में 4 आया ना, तो उसके बाद ये 4 और हम ये 3 को भी काट दें क्योंकि ये दोनों मिला करके 7 होता है, बचेगा। तब तक हम लोग काटते रहेंगे इंडिविजुअली जब तक वो 7 से कम ना हो जाए। ये 1 है और ये 5 है, टोटल कितना हुआ 6, इसका मतलब यही वही था, ठीक है। सो ये तरीका है इसको सॉल्व करने का, ये short tricks है जिसको सॉल्व करते हैं इसको इस तरीके से। सो आशा करता हूँ आपको समझ में आएगा। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन भी बहुत आसान है। अभी से मैं इसको टोटली ऐड नहीं करूंगा, ठीक है, इंडिविजुअली काट दूंगा क्योंकि आप भी exam में ऐसे ही करेंगे समय बचाने के लिए। इससे क्या होता है, समय भी बचता है, स्ट्रेस भी कम होता है, ठीक है। चलो देखते हैं। तो ये 26, तो हमने बिल्कुल वैसे ही करना है, बिल्कुल थोड़ा सा भी अलग नहीं है दोस्तों, देखो थोड़ा सा भी अलग नहीं है। 26 है ना, तो हम लोग इधर में लिखा 26, ये जनवरी है, जनवरी का कोड क्या है, देखो ये जनवरी का कोड है 1, ठीक है, तो हम लोग इधर में 1 लिखा। 1950 तो हम लोगों ने 50 लिखा। अब ये 50 में कितना लीप ईयर है, ठीक है। अब देखो आ, ये 50 लिखा और हमने 4 से डिवाइड कर दिया, ठीक है।
फोर ट्वेल्व जा, ठीक है, ट्वेल्व फोर ट्वेल्व जा फोर्टी एट आता है, ठीक है, जीरो। अब इधर में आता है टू, है ना। उसके बाद ये ट्वेल्व को हम यहाँ रखेंगे, अगर ये ट्वेल्व को इधर में रखा तो अब ये देखो नाइनटीन हंड्रेड का कोड है जीरो, देखो नाइनटीन हंड्रेड का कोड कोड है जीरो, तो मैं जीरो लिख करके कोई फायदा नहीं क्योंकि ऐड होने वाला नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखो इंडिविजुअली हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। आ, ये देखो ट्वेंटी सिक्स है ना, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो इसको हम लोग काट देते तो ट्वेंटी वन, तो बचेगा कितना, फाइव बचेगा ना, छोड़ दो इसको। ये वन सेवन से कम है तो हम लोगों ने क्या क्या वन रखा। अब देखो सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन बचेगा वन, है ना। अब सेवन टू जब फोर्टीन होता है सेवन वन जब लेना पड़ेगा, अगर सेवन वन जब हमने लिया तो सेवन वन जब सेवन बचेगा कितना, फाइव बचेगा, ठीक है। देखो अब ये फाइव वन और वन, ये सेवन दे रहा है तो इसको पूरा काट दो, ठीक है, बचेगा कितना फाइव, इसका मतलब ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी फाइव, इसका मतलब ये थर्सडे था। बहुत ही आसान तरीका है, बिल्कुल भी मतलब it's not like scary question जो होता है कि यार calendar आ गया, पता नहीं क्या होगा, कैसे कैलकुलेशन करना होगा, क्या क्या याद रखना पड़ेगा। बहुत ही आसान तरीका है। चलो देखते हैं और दो तीन क्वेश्चन और देखते हैं ताकि आपके डाउट्स और आपके कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाए। सबसे पहले इस क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है, एटीन फरवरी टू थाउजेंड एटीन। अब देखो सबसे पहले क्या करना है, हमें एटीन लिखना है। फरवरी, फरवरी का कोड क्या है, ठीक है, फोर है, तो हम लोग फरवरी का कोड हम लोग ने लगाया ये four. Two thousand eighteen of course it is eighteen, ठीक है, यहाँ हम एटीन ही लगाएंगे। उसके बाद इस एटीन में कितना लीप ईयर है, तो देखो फोर फोर जब सिक्सटीन है ना, उसका सेवनटीन एटीन, इसका मतलब फोर होगा ना, फोर लीप ईयर होगा, ठीक है। जैसा मैंने कैलकुलेट किया था, देखो मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, ये एटीन है, अगर हम लोग फोर फोर जब कहते हैं इधर में क्या होगा सिक्सटीन होगा, इधर में टू, कितना लीप ईयर हो गया फोर ना, तो हमने इधर में फोर लगाया। अब देखो टू थाउजेंड एटीन, इसका मतलब टू थाउजेंड, ये जो एटीन है ये टू थाउजेंड से लेकर के टू थाउजेंड नाइनटी नाइन के बीच का रेंज का है, तो इसका कोड क्या है सिक्स है, हमने इधर में सिक्स लगाना है, हम इधर में सिक्स लगा दिया, ठीक है। चलो देखते हैं अभी क्या करना है, इसको इंडिविजुअली सेवन से डिवाइड करते हैं, ठीक है। देखो सेवन टू जब फोर्टीन, इधर में एटीन है तो बचेगा कितना, दैट इज फोर है ना, तो इसको मिटा देता हूँ। देखो ये फोर है तो इधर में होगा फोर, ठीक है। तो क्योंकि ये सेवन से कम है तो हम फोर का फोर ही लगाएंगे। अगेन इधर में एटीन है तो इधर में फोर होगा, तो ये होगा फोर, और ये क्योंकि सेवन से कम है तो इधर में डायरेक्टली हम लोग सिक्स लगाएंगे, ठीक है। देखते तो अभी हम इसको देखते हैं कि सेवन से जितना है हम लोग सबसे सॉर्ट आउट कर देना। देखो आ, ये फोर और सिक्स इधर में टेन बन टेन बनता है, और ये ये फोर मिला था फोर्टीन बनता है, तो ये पूरा सेवन टू जो फोर्टीन ये खत्म हो गया। अब देखो ये फोर प्लस फोर कितना होता है, एट है ना, तो एट रिमाइंडर कितना बचेगा वन, क्योंकि वो कट जाएगा है ना, तो मैक्सिमम मल्टीपल ऑफ सेवन इसमें हम लोग वाइप आउट कर देंगे। तो फोर प्लस फोर कितना होता है, दैट इज एट, इसमें से सेवन चला के बचेगा वन, तो इसका मतलब है वन था, इसका मतलब ये था क्या था, संडे था, ठीक है। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। चलो देखो इस क्वेश्चन को, देखो ये क्वेश्चन इस क्वेश्चन से ना थोड़ा सा फर्क है, ठीक है। आप लोगों को मैं बहुत ही बारीकी से इस फर्क को मैं बताता हूं, आपको हमेशा याद रखना है। देखो 2012 कोई भी बता देगा कि ये लीप ईयर है, ठीक है, ये 2018 लीप ईयर नहीं था, ये 2012 इज ए लीप ईयर, ठीक है। देखो अब ये लीप ईयर को कैसे हैंडल करना है आपको, देखो जैसे मैंने आ, 2012 है, ये लीप ईयर है। अब जैसे मैंने देखो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल इस तरह का कोड लिखा है। जब लीप ईयर होगा ना, कोई भी साल जब लीप ईयर होगा तो थोड़ा सा चेंजेस करना है बच्चों। देखो इधर में जनवरी का कोड होगा जीरो, हाँ जीरो चेंज हो जाएगा, और ये फरवरी का थ्री हो जाएगा, ठीक है। जस्ट इतना ही चेंजेस है और इसमें कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है। जस्ट आपको कोड अलग से लेना है, ठीक है, और कुछ चेंजेस नहीं है। आप जो मैंने ये एटीन फरवरी 2018 जो है, जो मैंने इसको निकाला ना संडे, आप इसको गूगल में डाल के देखिए, यही निकलेगा संडे। चलो देखते हैं इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में है देखो ये ट्वेल्व, हम लोग ट्वेल्व एज इट इज लिखेंगे, ठीक है। जनवरी, जनवरी का कोड क्या है, क्योंकि ये 2012 है, इट्स अ लीप ईयर। अब ये जनवरी है, जनवरी का कोड जीरो बन जाएगा, ठीक है। तो हम लोग जीरो लिखेंगे। 2012 हम लोगों ने इधर सिर्फ 12 लिखना है, ठीक है। अब देखो ये 12 में कितने लीप ईयर है, अगर ये 12 में कितने लीप ईयर के साथ देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ऑफकोर्स इधर में थ्री आएगा क्योंकि 2000 है तो इधर में सिक्स आएगा इसका कोड, ठीक है। चलो अभी हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखो अब इसको सेवन से भाग देना, तो ट्वेल्व सेवन से अगर हम लोगों ने भाग दिया, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ये ट्वेल्व के अंदर नहीं आता है, तो सेवन वन जा सेवन होगा तो बचेगा कितना, फाइव होगा ना, इधर में जीरो होगा, इधर में होगा फाइव, इधर में होगा थ्री, इधर में होगा सिक्स, क्योंकि सेवन से जितना कम है हम लोग एज इट इज इसको लिख लेंगे, ठीक है। देखो अगर हम लोग इसको ना देखा सिक्स है, थ्री है, इधर में फाइव है, ठीक है, सिक्स थ्री एंड फाइव, इधर में नाइन, नाइन प्लस फाइव कितना होता है फोर्टीन, ये खत्म हो गया, बचेगा कितना, ये फाइव बचेगा, जीरो तो कुछ है नहीं, ये फाइव बचेगा। अब देखो कौन सा डे का फाइव है, ठीक है, ये थर्सडे है, इसका मतलब twelve January two thousand twelve is a Thursday, ठीक है। So hope you are getting, hope you are understanding. तो चलो देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बिल्कुल इसकी तरह, ठीक है। अगर इसमें से कोई भी डाउट है ना प्लीज Watsapp में, ठीक है। सो मैं अपने स्टूडेंट के लिए बना रहा हूँ, जो स्टूडेंट को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलो देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। मैं हर सेंचुरी का बनाऊंगा। देखो जो जो इंपॉर्टेंट सेंचुरी में इसका बनाना, टू एटीन हंड्रेड का बनाना, नाइनटीन हंड्रेड का मैंने बना लिया, टू थाउजेंड का मैंने बना, एटीन हंड्रेड का देखते हैं। चलो देखते हैं। इस क्वेश्चन में है एटीन अप्रैल टू थाउजेंड एटीन है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इधर में एटीन का एटीन लिखा, अप्रैल, अप्रैल का कोड क्या है, अप्रैल का कोड है जीरो, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या लिखना है इधर में जीरो, टू थाउजेंड एटीन हम लोगों ने इधर में लिखा है एटीन। अब फोर फोर जो सिक्सटीन, सिक्सटीन के बाद इसका मतलब फोर लीप ईयर होगा, ठीक है, फोर लीप ईयर होगा। अब टू थाउजेंड का कोड है सिक्स, मैंने इधर में बता दिया टू थाउजेंड का कोड है सिक्स। अब देखो इसमें कुछ नहीं करना है अभी, अभी हम लोग को डायरेक्टली इसको फाइंड आउट करना है, इसमें जस्ट सेवन से भाग देना, एक एक को डिवाइड करना है, ठीक है। सेवन टू जो फोर्टीन बचेगा कितना, फोर, इसका कुछ नहीं आएगा, इसका भी फोर होगा और इसका भी फोर होगा, इधर में सिक्स आएगा। देखो अभी आ, इसका अभी देखते हैं तो फोर सिक्स प्लस फोर है ना, इधर में होगा टेन, टेन प्लस फोर फोर्टीन, ये कट गया, बचेगा कितना फोर, इसका मतलब है एटीन अप्रैल टू थाउजेंड एटीन को फोर, इसका मतलब ये क्या था, वेडनेसडे था। बहुत ही आसान है। चलो देखते हैं इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में है ट्वेंटी फाइव फरवरी एटीन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। देखो अब हम लोग क्या करते हैं, ये ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है, ये हो गया फरवरी, फरवरी का कोड क्या है, that is non leap year. अगर नॉन लीप ईयर फरवरी का क्या होगा, इधर में फोर होगा। एटीन ट्वेंटी सिक्स हम लोगों ने लिखा ट्वेंटी सिक्स, उसके बाद इसमें लीप ईयर कितना है, देखो फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, इसका मतलब सिक्स होगा लीप ईयर। फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, रिमाइंडर टू बचेगा तो उसका कोई काम नहीं है, तो सिक्स लीप ईयर्स होंगे। उसके बाद देखिए सिक्स लीप ईयर है तो फिर इसमें एटीन हंड्रेड का कोड कितना है, दैट इज टू. देखो एटीन हंड्रेड का कोड कितना है, टू है। अब जरा देखो इसमें से अगर सेवन से भाग देना, देखो सेवन सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो इधर में बचेगा कितना होगा, फिर इधर में फोर होगा, इधर में फोर होगा, ट्वेंटी वन होगा तो इधर में क्या होगा, इधर में फाइव होगा, इधर में सिक्स होगा, इधर में होगा टू, ठीक है। उसके बाद देखो ये टू और ये फाइव कट गया, दैट इज सेवन, क्योंकि सेवन बन जा रहा है। उसके बाद ये सिक्स है, ये फोर है, टेन और प्लस इधर में फोर हो गया, टोटल हो गया फोर्टीन। इसका मतलब इसका कुछ भी नहीं बचेगा, जीरो। इसका मतलब जीरो अगर होगा तो ये सैटरडे होगा। 25 फरवरी eighteen hundred twenty six is a Saturday. आप गूगल करके भी देख सकते हैं, आपको सैटरडे ही मिलेगा। आप अपना डेट ऑफ बर्थ को भी आप इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आपको ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि अपना जो डेट ऑफ बर्थ लिखो और इसी तरह से इसको सॉल्व करके लिखो, आपको ये मिलेगा कौन सा डे ऑफ द वीक आपका जन्म हुआ था, ठीक है। तो चलो अभी हम लोग देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, एक अच्छी, एक अच्छा और क्वेश्चन है, इसको भी सॉल्व करके देख लेते हैं, आपको सारा प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। चलो कई बार आ चुका है इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन, ठीक है। चलो देखते हैं इसको। देखो ये 14 का 14 है, बहुत ही आसान है। 14 का 14 है, मार्च का, मार्च का कोड खोलो, देखो ये 4 है, तो इतने में हम लोगों ने जीरो फोर लिखा है। 1856 है तो हम लोगों ने 56 लिखा, ठीक है। उसके बाद 1800 का कोड कितना है, 1800 का कोड है 2, तो हम लोगों ने यहाँ में 2 लिखा, ठीक है। उसके बाद देखो इधर में हम लोग, क्योंकि हमने नंबर ऑफ लीप ईयर्स लिखना है तो 56 है, तो 56 में कितना लीप ईयर, देखो सबको पता है फोर्टीन फोर या फिफ्टी सिक्स है। देखो अभी इसको मैं कैलकुलेट करके भी बता दूँ, क्योंकि आप बैंक, बैंक पीओ या फिर आप आ, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के एस्पिरेंट है तो आपको पता चलना चाहिए कि फोर्टीन फोर जो फिफ्टी सिक्स होता है। देखो मैं इसको कैलकुलेट करके बता रहा हूँ, fifty six divided by four, four one जा फोर होगा, ठीक है, वन इधर में सिक्स आएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, तो ये चीज़ हो गया। तो इधर में हम लोगों ने लगाया, इधर में लगाया ये फोर्टीन, ठीक है। तो फोर्टीन लीप ईयर है फिफ्टी सिक्स में। अब जरा देखो इसमें हम लोगों ने सेवन से डिवाइड करना है, सेवन देखो सेवन टू जा फोर्टीन, इसमें कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। ये फिफ्टी सिक्स में भी कुछ नहीं बचेगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स में कुछ नहीं बचेगा, और ये फोर्टीन है तो इसमें भी कुछ नहीं बचेगा। हमारे पास बचा कितना, फोर और टू बचा, टोटल कितना हो गया, ये सिक्स हो गया। अगर टोटल हम लोग ने सिक्स देखा तो ये कौन सा दिन हो गया, ये फ्राइडे हो गया। सो, ये बहुत ही आसान टाइप का क्वेश्चन था। आप, मैं, मुझे आशा है कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप कमेंट में भी लिख सकते हैं, मुझे Watsapp भी कर सकते हैं। अगर Watsapp किया तो मैं ज़रूर आपको आंसर दूंगा। So thank you very much.